सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले e-RUPI के बारे में। e-RUPI से रिलेटेड क्या होता है, कैसे यूज़ किया जाता है, क्या इसका फ्यूचर रहने वाला है। तो सबसे पहले e-RUPI एक डिजिटल पेमेंट मीडियम है, यानी कि पेमेंट करने का डिजिटल तरीका है। अब इसे 2 अगस्त 2021 को पीएम modi के द्वारा लॉन्च किया गया था। e-RUPI एक NPCI के द्वारा डेवलप किया गया। अब डेवलप NPCI होता क्या है? NPCI है National Payment Corporation of India. इसी ने ही UPI जो हम यूज़ करते हैं वो भी लॉन्च किया था। हमारा जो भीम ऐप है वो भी इसी के द्वारा डेवलप किया गया। हमारा जो रुपए कार्ड होता है वो भी इसी ने डेवलप किया। अब e-RUPI को मेनली यूज़ कैसे करते हैं वो अगर देखें तो e-RUPI एक पेमेंट मेथड है। तो हमें कोई भी क्यूआर जो कोड होता है, हमें QR कोड मिलेगा और हमें जिस जो भी प्रोडक्ट लेना है जैसे दुकानदार से, तो वो QR कोड हमें दिखाना पड़ेगा। तो उसको दिखा के अगर वो स्कैन हो गया तो हम वो प्रोडक्ट ले सकते हैं। अब जिसके जैसे जो छोटे फ़ोन होते हैं उनमें तो QR कोड आता नहीं है, तो उसकी जगह हमें एसएमएस मिलेगा। तो एसएमएस जो होता है उसमें जो भी नंबर होगा तो वो हमें बताना पड़ेगा, तो उसकी उसको बता के हम प्रोडक्ट ले सकते हैं। अगर e-RUPI के कूपन की बात करें कि ये कहाँ बनेगा, तो ये अभी बैंकों में बनेंगे। अब गवर्नमेंट ने कुछ बैंकों को अलाउ कर रखा, जैसे एसबीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, कुछ अभी बड़े बैंक है। बाद में सारे ये सिस्टम जब हो जाएगा तो सारे बैंकों को एक तरह से जोड़ दिया जाएगा e-RUPI के ये पूरे सिस्टम में। तो जैसे मुझे अगर कूपन बनवाना होगा किसी के लिए, कहाँ पर किसी के लिए यूज़ करना है, तो मैं बैंक जाऊँगा, बैंक में अपनी सारी डिटेल दूंगा कि भैया इन इन लोगों को भेजना है कूपन और यहाँ पर जाके यूज़ होने वाला है, तो वो उस दुकान में भी जाके सेंड कर देगा कूपन। तो बैंक क्या करेगा, मेरे से सारी डिटेल ले लेगा, मेरे से पैसे ले लेगा जितने कूपन मुझे बनवाने होंगे, जो भी चार्ज होगा उनका। और बैंक सारी डिटेल किसे भेज देगा, NPCI को। नेशनल NPCI क्या, National Payment Corporation of India. तो NPCI तुरंत कोड बनाएगा, दो मिनट के अंदर कोड जो भी होंगे उनके क्यूआर स्कैन वो पूरे भेज देगा, जो भी जिनको यूज़ करना होगा, और सीधे बैंक को मैसेज करेगा कि बैंक से कि बन चुके हैं QR कोड और आप उससे पैसे ले लो। तो मेरे से बैंक पैसे ले लेगा और मेरा काम हो जाएगा। और गवर्नमेंट भी ऐसे ही करेगी। गवर्नमेंट को अगर ये QR कोड बनवाने हैं तो वो भी बैंक को अप्लाई करेगी कि इतने इतने लोगों को बनवाने हैं, आप QR कोड सेंड कर दो, हम आपको पेमेंट कर देंगे। तो ऐसे ये पूरा सिस्टम होने वाला, बिल्कुल सिक्योर्ड, हाईली सिक्योर्ड। e-RUPI को समझने के लिए एक एग्जांपल की मदद लेते हैं। जैसे कि अगर हम राशन गवर्नमेंट हर जगह प्रोवाइड कराती, हर शहर में प्रोवाइड कराती है, तो अभी तक राशन लेने में क्या होता है, सब लोग जाते हैं अपना फिंगरप्रिंट लगाते हैं, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी वो लोग मानते हैं, राशन कार्ड की फ़ोटोकॉपी मांगते हैं, साइन वाइन कराते हैं, कई सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो अब क्या अगर ये e-RUPI के सिस्टम को गवर्नमेंट आधार कार्ड या राशन की जगह पे यूज़ करने लगी तो फिर क्या होगा, जिन जिन लोगों के नंबर रजिस्टर हैं कि इन इन लोगों को राशन देना है, इन इन लोगों को मिलता है, तो उनके फ़ोन में QR कोड आ जाएगा। अब वो लोग सीधे राशन की शॉप में जाएंगे, जो भी कंट्रोल रूम रहता है उनका, तो वहाँ पर QR कोड स्कैन करेंगे, मैच करा तो उनको राशन कार्ड सीधे राशन मिल जाएगा, नहीं मैच करा तो नहीं मिलेगा। और जो लोगों के छोटे मोबाइल रहते हैं उनको नंबर आएगा, तो नंबर कोड जो भी उनका रहता है वो बता देंगे, तो उनको राशन मिल जाएगा। तो अगर ये तो प्रोडक्ट सर्विस हो गई कि मतलब कोई भी प्रोडक्ट के बदले हमने पेमेंट QR code के तरीके से की। अगर हम सर्विस की बात करें तो सर्विस में कैसा हो सकता है, जैसे कई बच्चों को scholarship मिलती है तो scholarship में कैसा रहता है कि कई बच्चों को अप्लाई करना पड़ता है ऑनलाइन जाके, पहले वेबसाइट पर अप्लाई करो, कॉलेज में कई सारे डॉक्यूमेंट्स अप्लाई करो, फिर वहाँ पर काफ़ी टाइम लग जाता, महीने दो महीने तक का समय लग जाता कई बच्चों को सिर्फ scholarship के लिए अप्लाई करने में। तो इसमें क्या होगा कि जिन जिन लोगों को हमने सीधे जाके ऑनलाइन अप्लाई कर दिया, गवर्नमेंट को पता चल जाएगा इन इन बच्चों को हमें scholarship प्रोवाइड करानी है और ये ये नंबर है। और गवर्नमेंट को ये भी पता चल जाएगा कि इन इन कॉलेज में इस इस बच्चे को यहाँ यहाँ पर scholarship प्रोवाइड करानी है। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उन बच्चों के फ़ोन में Q R code scan, Q R code जो होता है वो सेंड कर देगी और वो बच्चा अपने कॉलेज में जाके QR code दिखा देगा। कोई भी ये एक सर्विस टाइप का हो जाएगा कि मतलब सर्विस के बदले हमने QR code payment को यूज़ करा है। e-RUPI के QR code या SMS जो आएंगे वो एक तरह के वाउचर रहेंगे, तो हम किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस के बदले जाके इसे ओपन कर सकते हैं, कहीं भी पर्टिकुलर जाके इसका पेमेंट कर सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस के बदले। मतलब एक तरह के वाउचर रहेंगे, एक पर्टिकुलर जगह पे ही वो ओपन होंगे और कहीं अगर वो QR code scan कराएंगे तो वो ओपन नहीं होगा। अगर इसको एक हम एग्जाम्पल से समझें तो अगर कोई प्राइवेट कंपनी है, ये क्योंकि प्राइवेटली भी यूज़ होगा, गवर्नमेंट ऐसा थोड़ी नहीं है सिर्फ अकेले गवर्नमेंट यूज़ कर रही है, वो अलग बात है कि गवर्नमेंट ही सबसे ज़्यादा यूज़ करेगी लेकिन प्राइवेटली यूज़ होगा। अब मान लीजिए कोई प्राइवेट कंपनी है, उसका मालिक चाहता है कि उसके एम्प्लॉय ने बहुत अच्छा काम किया साल भर, तो ये घूमने चला जाए शिमला दो दिन की छुट्टी के लिए। तो अब मालिक हिसाब लगाएगा कि ये होटल में रुकेगा, खाना पीना खाएगा, वहाँ घूमेगा, तो होटल और खाने पीने का मैं एक वाउचर बनवा लेता हूँ। और जो एम्प्लॉय है वो सोच रहा है अपने घर में कि मैं अगर नहीं जाऊं तो मेरे को दो दिन की छुट्टी भी मिल जाएगी और जो पैसे मिलेंगे वो मैं खुद ही रख लूँगा, मालिक को थोड़ा ना पता चलने वाला। मालिक बहुत होशियार, वो गया बैंक, उसने जो है e-RUPI के वाउचर बनवा लिए हैं। e-RUPI के वाउचर मान लीजिए उसने दस हज़ार रुपये के बनवा लिए हैं। अब वो क्यू आर स्कैन जो होगा तो एक स्कैन जिस होटल में उस अपने एम्प्लॉय को रुकवाना है वहाँ पर चला जाएगा एक QR code, और सेम QR code उसके एम्प्लॉय के पास चला जाएगा। तो अगर वो दो दिन की छुट्टी में शिमला गया तो तो उसका ठीक है, वो घूम लेगा, सब जगह खा पी लेगा। अगर नहीं गया तो उसकी दो दिन की छुट्टी के लिए उसे डांट भी पड़ेगी, उसे पैसे तो मिलने वाले ही नहीं, क्योंकि वो QR code उस पर्टिकुलर होटल के अलावा और कहीं भी कहीं ओपन नहीं होगा, ना कहीं भी यूज़ हो सकता है। अगर वो किसी और जगह पे जाके स्कैन कराएगा उस QR code को तो वो इनवैलिड बताने लगेगा, तो वो उसका जो QR code है वो ही बर्बाद, और उसमें उसी को घाटा है, क्योंकि उसके जो मालिक के पैसे होंगे वो तो फिर वापस मालिक के पास पता चल जाएगा, तो मालिक को पता चल जाएगा कि ये घूमने नहीं गया है, तो मतलब वो गया तो फ़ायदा उसका, नहीं गया तो उसी का घाटा होने वाला है। अब ये पूरा देख रहे किसके अंडर होगा, NPCI के अंडर। NPCI ये जितने भी पेमेंट हो रहे होंगे, QR code स्कैन हो रहे होंगे, ये पूरा NPCI के अंडर पे देख रेख होगा। और इसकी वजह से ये भी फ़ायदा रहेगा, बिल्कुल हाईली सिक्योर्ड रहने वाला ऊपर से। और इसमें जितनी भी पेमेंट मान लो कोई ने QR code स्कैन नहीं करा, उसका यूज़ ही नहीं करा, तो कम से कम जो भी उस QR code के लिए पैसे दिया हो उसके पैसे तो वापस हो जाएंगे। ऐसे गवर्नमेंट के साथ होगा, गवर्नमेंट का अगर वो QR code स्कैन नहीं हुआ तो वो पूरे पैसे गवर्नमेंट के पास चले जाएंगे। तो मतलब बिल्कुल हाईली सिक्योर्ड और टेक्नोलॉजी का इतना अच्छा यूज़ हो रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, मतलब ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। e-RUPI सिस्टम के बेनिफिट या प्रॉफिट के बारे में देखें कि क्या हमें फ़ायदा होने वाला है इससे। सबसे पहली बात तो हमें इसमें कोई भी इंटरनेट की यूज़ नहीं होगा, हमें यूज़ नहीं होगा, लेकिन जो स्कैन कर रहा होगा आपके QR code को उसका यूज़ होगा, लेकिन आपको नहीं यूज़ होगा। अब इसमें कोई भी एप्लीकेशन की यूज़ नहीं होगा, कोई भी ऐप में नहीं यूज़ करना पड़ेगा, कहीं भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा, लॉगिन नहीं करना पड़ेगा। पचास बार जो है ईमेल आईडी डालो, नंबर डालो, नाम लिखो, पूरा अपनी डिटेल्स दो, इसका भी कोई झंझट नहीं रहने वाला है आपको। इसके बाद सिक्योरिटी एडवांटेजेस में देखें, आप अपनी कोई भी डिटेल नहीं देंगे तो सिक्योरिटी आपका मतलब जितना भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन रहती है वो भी पूरी सिक्योर रहने वाली है। काफ़ी सारे हमें जो साइबर अटैक्स होते हैं, काफ़ी सारी जो देश की इंटरनल लोगों की जानकारियाँ होती हैं वो भी देश वाले, जैसे चाइना की तरफ से काफ़ी सारे साइबर अटैक्स होते हैं, तो उससे भी हम काफ़ी सेफ रहेंगे, क्योंकि हम कोई भी एप्लीकेशन नहीं यूज़ करेंगे तो ऐसा कोई साइबर अटैक्स की टेंशन भी नहीं रहने वाली है। तो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर रहेगा और इसका फ्यूचर तो हमें देख के समझ में आ ही गया होगा कि काफ़ी ब्राइट रहने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।